आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Let's start with the question. Question है हमारा कि एक दो आइडेंटिकल पैकेट्स है जिनका सेम वेट है, उनको दो डिफरेंट areoplane से गिराया गया, एक को इक्वेटर के ऊपर और एक को north poole के ऊपर। ठीक है, दोनों को सेम हाइट से गिराया गया, सारी कंडीशन सेम है, बट हमें बताना है कि दोनों में से कौन सा, दोनों में से कौन सा पार्टिकल कौन सा पैकेट पहले पहुंचेगा और दोनों पैकेट सेम टाइम पे पहुंचेंगे। ठीक है, तो हमें ये आंसर जस्टिफाई करना है। ठीक है, तो ये मान लेते हैं कि हम अर्थ की ये शेप है, अर्थ एक हमारा परफेक्ट स्फीयर नहीं है। ठीक है, ये ये इक्वेटर हो गया हमारा और ये हमारे पोल्स हो गए। ठीक है, या north poole, ये साउथ पोल, तो ये कैपिटल आर है, ये स्मॉल आर है। अब हमें पता है कि जो हम, हमारा अर्थ एक परफेक्ट स्फीयर नहीं है, बट जो हमारी अर्थ की जो रेडियस होती है वो इक्वेटर से ज़्यादा होती है और जो north pole south pole है वहाँ से कम होती है। तो हमारा स्मॉल जी का फॉर्मूला होता है G equals to G M by capital R square. ठीक है, तो ये जो हमारा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो रेडियस पे डिपेंड करता है और हमारी पोल्स, पोल्स पे, पोल्स पे रेडियस कम होती है अर्थ की, तो इस वजह से ये उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो ये ज़्यादा होगी, तो इस वजह से जो gravitational acceleration due to gravity होती है वो हमारी पोल्स पे ज़्यादा होती है इक्वेटर से, तो इसीलिए ये पैकेट north poole पे, पोल्स पे पहले गिरेगा। तो ठीक है, तो एक्सेलरेशन टू ग्रेविटी पोल्स पे ज़्यादा है, तो इस वजह से the packet dropped above the north pole will reach the earth surface earlier. ठीक है, वो आपको सब समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं होगी इस क्वेश्चन में। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।